हेलो लर्नर्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। GyansthaliClasses के यूट्यूब सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे डेली एमसीक्यू प्रैक्टिस सीरीज में। देखिए, सीरीज में हम फोकस करते हैं पेपर वन के क्वेश्चंस पे जो आपके UGC NET upcoming दिसंबर एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चंस बहुत अच्छे लेवल के होते हैं और हमारा मेन मोटिव यही है कि हम आपको एटलीस्ट 40 प्लस क्वेश्चंस स्कोर करवा सकें आपके पेपर वन में UGC NET का। और पेपर वन सबके लिए कॉमन होता है, तो यहाँ पर सब्जेक्ट का भी बाउंडेशन नहीं है। डेली हमारी ये सीरीज़ सवा बारह बजे दोपहर में आती है, तो आप ये टाइम जो है बिल्कुल फिक्स कर लीजिए। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर एकदम टाइम पे नोटिफिकेशन और लिंक आपको दोनों मिल जाता है। आज है सत्ताईस अक्टूबर और संडे है, तो संडे के स्पेशल सेशन को स्टार्ट करते हैं। और मैं आपसे यही एक्सपेक्ट करूंगा कि आप वीडियो को लाइक कर देंगे। देखिए, उससे हमारा मोटिवेशन भी बढ़ता है और साथ ही साथ ये वीडियोज़ बनाने में जो हमारा एफर्ट जाता है उसके लिए हम और मोटिवेट होते हैं और नए नए सेशंस लाने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस स्पेशल सेशन को बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन हमारे सामने आ रहा है, in the context of Bloom's taxonomy, यानी ब्लूम के वर्गीकरण के संदर्भ में which of the following levels involves the ability to जज the value of a material for a specific purpose based on definite criteria. यानी ब्लूम के वर्गीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्तर किसी विशिष्ट उद्देश्य के लिए सामग्री का मूल्यांकन करने की क्षमता को परिभाषित करता है। पहला ऑप्शन है आपके पास एप्लीकेशन यानी अनुप्रयोग, दूसरा ऑप्शन है आपके पास एनालिसिस यानी विश्लेषण, तीसरा ऑप्शन है इवैल्यूएशन यानी मूल्यांकन, और चौथा ऑप्शन है सिंथेसिस यानी संश्लेषण। बताइए इनमें से कौन सा सही उत्तर होगा। आपको करना क्या है, आपको नीचे जाना है कमेंट सेक्शन में, वहां पर लिखना है ऐसे क्वेश्चन नंबर वन और इसके सामने लिख देना है कि आपको क्या लग रहा है इसका सही उत्तर क्या होगा ब्लूम्स के टैक्सोनॉमी के अनुसार। अब ब्लूम्स की टैक्सोनॉमी क्या होती है ये तो I hope कि आपको पता होगा, नहीं पता होगा तो मैं किस लिए हूँ बताऊंगा आपको। देखिए, इन सेशंस में हमारा यही फोकस होता है ना कि सभी जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं उनको यहाँ पर साथ साथ में क्लियर करते जाएं और सिर्फ ऐसा ना हो कि सिर्फ ऑप्शन बताऊं और आगे बढ़ूं, ऑप्शन बताऊं आगे बढ़ूं, ये तो करना होगा तो ये पाँच मिनट में सेशन खत्म हो जाएगा। तो देखिए, ब्लूम्स की जो टैक्सोनॉमी है इसके बारे में पहले हम बात करते हैं। ये एक हायरार्कियल क्लासिफिकेशन है। हायरार्की क्या होता है? हायरार्की मतलब लेवल बाय लेवल जो है ये बढ़ता जाता है। अब इसको अलग अलग लेवल्स, किसके लेवल, थिंकिंग के और लर्निंग के लेवल के हिसाब से इनको डिवाइड किया गया है, थिंकिंग और लर्निंग के लेवल के हिसाब से। अब सबसे पहले ये उन्नीस सौ छप्पन में आया था, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में, इसको रिवाइज किया गया दो हज़ार एक में। तो ये ओल्ड टैक्सोनॉमी के नाम से जाना जाता है और ये न्यू टैक्सोनॉमी के नाम से जाना जाता है, है ना, पुराना और नया। और ब्लूम ने नहीं रिवाइज किया था, इनके एक विद्यार्थी ने रिवाइज किया था, है ना। ब्लूम की टैक्सोनॉमी जो है ना, ये एक फ्रेमवर्क आपको दे देती है कि आप करिकुलम का जो स्ट्रक्चर है, असेसमेंट है, लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स है, इसको आप कैसे रेडी करेंगे, स्टूडेंट्स को कैसे अंडरस्टैंडिंग उनका बेहतर करेंगे। ये टैक्सोनॉमी कैटेगराइज करती है कॉग्निटिव स्किल यानी आपके जो संज्ञानात्मक कौशल है उसके हिसाब से, और छः लेवल में डिवाइडेड है। कितने लेवल में? सिक्स लेवल्स में। तो ये बेसिक बेसिक जानकारी हमने ले लिया। अब कौन कौन सा होता है, तो देखिए एक हायरार्की मतलब क्या, एक नीचे से ऊपर की तरफ आप एक लेवल याद रखिए, है ना। और मैं आपको नया वाला टैक्सोनॉमी बताता हूँ। तो देखिए सबसे नीचे आता है रिमेंबरिंग, और ये आपके इसमें जो आपका कॉग्निशन यानी आपका जो संज्ञान है उसका कितना इस्तेमाल हो रहा है उसके हिसाब से ये बढ़ता जाएगा। तो रिमेंबरिंग है ना, तो रिमेंबरिंग यानी पहले इसका नाम था नॉलेज। तो रिमेंबरिंग क्या है? द एबिलिटी टू रिकॉल या रिकॉग्नाइज करना इन्फॉर्मेशन को, फैक्ट्स को, बेसिक कॉन्सेप्ट्स को। तो मतलब यही हो गया कि यहाँ पर ये रोट मेमोराइजेशन रटने से है, है ना। इसके ऊपर आता है अंडरस्टैंडिंग। अब अंडरस्टैंडिंग में आप रिलेशनशिप बिल्ड करते हैं, चीज़ों के बीच के कॉन्सेप्ट्स के बीच में रिलेशनशिप बिल्ड करना और इन्फॉर्मेशन को, आइडियाज़ को आप एक्सप्लेन कर पाएँ, कॉन्सेप्ट को समझ पाएँ। तो एग्जाम्पल के लिए सोचिए कि एक चैप्टर मैंने आपको दे दिया और मैंने बोला कि इसको आप समराइज़ करिए। समराइज़ करिए मतलब इसको, इस क्या कंक्लूजन निकलता है, संदर्भ क्या है, इसको जो है आप अच्छे तरीके से मुझे कम शब्दों में, अपने शब्दों में बताइए। अपने शब्दों में जब मैं आपको बताने को कहूँगा कोई भी चीज़ तो वो अंडरस्टैंडिंग वाला आपका लेवल यूज होगा, है ना। इसके बाद आता है अगला हमारे पास अप्लाइंग। तो अप्लाइंग इसका अगला है। अब जो भी इंफॉर्मेशन जो है नए सिचुएशन में उसका कैसे यूज करोगे, कैसे अपने नॉलेज जो भी प्राप्त किया है उसको नए सिचुएशन में यूज करोगे सॉल्व करने के लिए जो भी प्रॉब्लम्स हैं, तो इसको हम कहते हैं अप्लाइंग। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग से रिलेटेड होता है ये। इसके बाद एनालाइजिंग आता है, है ना, अगला लेवल एनालाइजिंग यानी कि इन्फॉर्मेशन को आप तोड़ोगे, ब्रेक डाउन करोगे अलग अलग कंपोनेंट्स में, उसके स्ट्रक्चर को, उसके बीच के रिलेशनशिप को समझने के लिए। तो आप लोग कहते हैं ना कि विश्लेषण करिए, जैसे इलेक्शन का रिजल्ट आता है तो लोग एनालाइज करते हैं कि क्यों ये पार्टी हार गई, क्यों ये पार्टी जीत गई, तो वो वाला लेवल है ये। यहाँ पर आप जो है ना वो रिफ्लेक्शन करते हो चीज़ों के ऊपर, जो है समझते हो कि भाई क्या रिलेशनशिप है कॉन्सेप्ट के बीच में, कैसे कैसे कॉम्पेयर करोगे आप, केस स्टडी लोगे, है ना, एनालाइज, डिफ्रेंशिएट, कॉम्पेयर, ये सभी जो है कीवर्ड्स हैं इसके। फिर इसके साथ सभी के मैं कीवर्ड्स भी बताने वाला हूँ आपको। फिर अगला आ जाता है आपके पास लेवल इवेलुएटिंग। देखिए ऐसे ही समझा के चलता हूँ ना तो जो सेशन है वो लंबा होता है, तो ये मत सोचिएगा, पूरे सेशन को देखा करिए, बहुत सारा आपको यहाँ पर कॉन्सेप्ट थ्योरी समझने को मिलता है। इवेलुएटिंग में क्या होगा और एनालाइज से इवेलुएट करना कैसे डिफरेंट है। देखिए एनालाइज करने में आप विश्लेषण कर रहे हो, वही इवेलुएट कर रहा करने में इसका मतलब क्या है, मूल्यांकन करना। आप जजमेंट दे रहे हो कोई भी क्राइटेरिया या कोई भी स्टैंडर्ड के बेसिस पे आपने पहले से ही सेट कर रखा है, है ना। एग्जाम्पल के लिए आप कोई भी थ्योरी है उसको क्रिटिसाइज़ कर रहे हो, या फिर कोई भी सोल्यूशन है उसकी गुणवत्ता है उसको जांच रहे हो कि कितना ये है, या फिर कोई भी डिबेट कर रहे हो, ये सभी इसमें आ जाएगा, है ना। इसके बाद अगला आता है आपके पास क्रिएटिंग। क्रिएटिंग जो है ये एलिमेंट्स को आप कैसे कंबाइन करके और एक नया कुछ क्रिएट करते हो, कोहेरेंट होल बनाते हो, यानी ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस प्रपोज करते हो। जैसे कोई भी प्रोजेक्ट डिज़ाइन कर रहे हो, कोई भी नया कहानी लिख रहे हो, कोई भी ओरिजिनल एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, ये सभी क्रिएटिंग के अंदर आ जाता है, है ना। तो ये जो है आपका ये मतलब नया वाला टैक्सोनॉमी है। अब ओल्ड टैक्सोनॉमी इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए ओल्ड टैक्सोनॉमी जो है इसमें ब्लूम ने 1956 में इसको दिया था, और देखिए ये रिमेंबरिंग की जगह पे क्या आ जाएगा, नॉलेज। ये भी आपको याद रखना जरूरी है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अंडरस्टैंडिंग की जगह पे क्या आ जाए, आ जाएगा, कॉम्प्रिहेंशन, मतलब ये नाउन यूज हुआ है पहले, अब जो है यहाँ पर वर्ब यूज होता है, है ना। वर्ब क्या होता है, मतलब ये डूइंग वर्ड बोलते हैं इसको। इसके बाद अगला है अप्लाइंग जो है इसको एप्लीकेशन, फिर एनालाइज की जगह पे एनालिसिस, इसके बाद आ गया आपका इवेलुएट और क्रिएट। तो देखिए क्रिएट के जगह पे ये सिंथेसिस था, लेकिन सिंथेसिस यहाँ पहले था, है ना, सिंथेसिस मतलब यहाँ पर पहले था और इसके बाद लास्ट में इवेलुएट था, इवेलुएशन जो है ये आखिरी में था, लेकिन बाद में इसको चेंज करके और ये वाला रिप्लेस हो गया, यहाँ पर सिंथेसिस यहाँ पर क्रिएटिंग आ गया और इवेल्युएशन वाला इवेल्युएटिंग यहाँ पे आ गया। तो यही इसमें डिफरेंस है, है ना। अब हम इसके कीवर्ड को समझ लेते हैं। मैं आपको कीवर्ड बता लेता हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा कि कौन से लेवल के बारे में बात हो रहा है। तो देखिए सबसे पहला अगर हम बात करें रिमेंबरिंग के बारे में, तो यहाँ पर कीवर्ड्स आपको याद रखना है। अगर डिफाइन कुछ लिखा है, डिफाइन, लिस्ट, मेमोराइज, रिकॉल, ये सब यहाँ पे आ जाएगा कीवर्ड। अंडरस्टैंडिंग वाले में कीवर्ड में describe, explain, interpret, summarise, classify, discuss. वही अप्लाइंग वाले में आ जाएगा आपके इंप्लीमेंट, यूज, डेमोन्स्ट्रेट, सॉल्व, ये सब इसका कीवर्ड है। फिर एनालाइज वाले में आ जाएगा आपका एनालाइज, डिफ्रेंशिएट, है ना, compare, contrast, examine, test, deconstruct, ये आ जाएगा। इवेल्युएटिंग वाले में क्या आ जाएगा, इवेल्युएटिंग में आपका आ जाएगा यहाँ पर इवेल्युएट, जज, क्रिटिक, असेस, जस्टिफाई, सपोर्ट, रिकमेंड। या क्रिएट वाले में क्या आ जाएगा, design, create, construct, formulate, develop, generate, invent. ये सभी आपके कीवर्ड्स हैं, है ना। तो ये याद रखना आपको इंपॉर्टेंट है। अब बताइए इस प्रश्न के बारे में कि जब आप एबिलिटी टू जज the value of a material, अब देखिए जज कह रहा है ना, अब मैंने आपको बताया था कि आप कीवर्ड्स मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है, तो अब आपको बता देना चाहिए कि जज कौन से वाले में आएगा। देखिए हमने बात किया तो जो जज जो कीवर्ड है वो किस में आ रहा है, इवेल्युएशन में, है ना। तो इसका सही उत्तर होगा इवेल्युएशन। जब आप इवेल्युएट करते हो मतलब मूल्यांकन करोगे तभी तो आप जज कर पाओगे कि वो चीज़ सही है या नहीं है, उसको कुछ ना कुछ आप ग्रेड दे पाओगे। तो ब्लूम की टेक्सोनॉमी में इवेल्युएशन जो है सेकंड हाईएस्ट लेवल होता है ओरिजिनल हायरार्की में, है ना, यानी कि जो ये है इवेल्युएटिंग ये सेकंड हाईएस्ट है। और ये लेवल इसमें जजमेंट आप करते हो इस कोई भी स्पेसिफिक क्राइटेरिया स्टैंडर्ड के बेसिस पे, और इसको आप जो है ना इसमें क्रेडिबिलिटी जाँच सकते हो, इन्फॉर्मेशन की वैल्यू जाँच सकते हो, डिसीजन मेकिंग जो है इसमें ज़रूरी होता है। एप्लीकेशन वाला लेवल आपको मालूम है कि भाई नए सिचुएशन में कैसे इन्फॉर्मेशन को यूज़ करोगे उससे है। एनालिसिस मतलब फोकस करता है इन्फॉर्मेशन को ब्रेक डाउन करने में, और सिंथेसिस मतलब ये लेवल जो है अलग-अलग एलिमेंट्स को कंबाइन करके कैसे एक बनाओगे और कैसे जो है आप कुछ क्रिएट करने के बारे में बात करोगे, है ना। तो ये जो है ब्लूम्स के ओरिजिनल टेक्सोनॉमी में से ये दिया गया। देखिए एप्लीकेशन, एनालिसिस, इवेल्युएशन, सिंथेसिस, तो ये वाले में से दिया गया है और ये नया वाला टेक्सोनॉमी है। तो याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आई होप कि इसका सही उत्तर आपने नीचे Comment सेक्शन में दे दिया हो। काफ़ी लंबा एक्सप्लेनेशन हो गया इसका। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following research methods uses control groups, random assignment and manipulation of an independent variable to study cause effect relationship. देखिए अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेके आया हूँ आज आपके लिए। मैंने बोला था ना कि संडे स्पेशल सेशन है तो बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन होंगे, बिल्कुल अच्छे से इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते रहिए, नीचे कमेंट सेक्शन में अपना जवाब देते रहिए। क्वेश्चन नंबर टू लिखेंगे, नीचे कमेंट सेक्शन में जाएंगे, इसका सही उत्तर आपको क्या लगता है कि क्या होगा। पहला ऑप्शन है एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च, दूसरा ऑप्शन है को रिलेशनल रिसर्च, तीसरा ऑप्शन है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च और चौथा ऑप्शन है डिस्क्रिप्टिव रिसर्च, यानी पूर्व पश्चात शोध, सहसंबंधी शोध, प्रायोगिक शोध या वर्णनात्मक शोध। निम्नलिखित में से कौन सा शोध पद्धति नियंत्रण समूहों, रैंडम असाइनमेंट और स्वतंत्र चर में हेर फेर का उपयोग करती है ताकि कारण प्रभाव संबंध का अध्ययन किया जा सके। देखिए कॉम्पेरेटिवली क्वेश्चंस तो ईजी है, ये ये वाला क्वेश्चन तो पर्टिकुलरली काफ़ी ईजी है, है ना, और मैंने आपको बार बार बता रखा है क्यों। एक एक ऑप्शन यहाँ पर हम एक्सप्लेन करते हैं, आपको खुद ही पता चल जाएगा। देखिए एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च, ये जो है आप पास्ट इवेंट्स को इसमें क्या करते हो, इन्वॉल्व रहता है, क्या करते हो, एनालाइज करते हो इसको। पास्ट इवेंट जो पुराने इवेंट हो चुके हैं उसको एनालाइज करते हो और इसमें वेरिएबल्स को आप मैनिपुलेट नहीं करते हो, क्योंकि ये तो पहले ही घट चुका है तो कैसे वेरिएबल को मैनिपुलेट करोगे, तो इसमें कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप आप फाइंड आउट नहीं कर पाओगे। तो एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च जो है इसका सही उत्तर नहीं होगा। अगला है कोरिलेशनल रिसर्च, इसमें आप रिलेशनशिप फाइंड करते हो वेरिएबल्स के बीच में, है ना, रिलेशनशिप बिटवीन वेरिएबल्स, लेकिन इसमें मैनिपुलेशन आप नहीं करते हो और इसलिए कॉजेशन जो है ना इस ये इसमें नहीं लाया जा सकता, तो ये भी नहीं होगा। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जो होता है ना ये जाना ही जाता है मैनिपुलेशन के लिए। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जो है ना प्राइमरी मेथड होता है। अगर आप कॉज इफेक्ट या कारण प्रभाव जो संबंध है उसको स्थापित करना चाहते हैं, कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप को स्टैब्लिश करना चाहते हैं, इसके लिए इसमें आप जो स्वतंत्र चर है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है ना, इसको आप मैनिपुलेट करते हैं और ऑब्जर्व करते हैं कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल में अगर हम कोई हेर फेर कर रहे हैं, कोई हेर फेर अगर हम यहाँ पे कर रहे हैं तो इसका डिपेंडेंट वेरिएबल यानी कि जो यहाँ पर वो चर है जिस जो इसके ऊपर डिपेंडेंट है, जो इसके ऊपर जो है वो रिलाई कर रहा है, उसके ऊपर क्या असर आ रहा है। और ये कंट्रोल और एक्सपेरिमेंटल ग्रुप्स के थ्रू करते हो आप, कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में होता है और ये एक्सपेरिमेंटल रिसर्च ही है। रैंडम असाइनमेंट आप करते हो ताकि बायस को कम किया जा सके, रिसर्चर को आप जो है ना ये अलाउ करते हो कि वो ज़्यादा जो है कॉजलिटी के तरफ ध्यान दें, यानी कि क्या कारण है उसके तरफ ध्यान दें। तो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च इसका सही उत्तर हो जाएगा, प्रायोगिक शोध। डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में एज इट इज़ जो चीज़ें हैं उसको डिस्क्राइब कर दिया जाता है, कोई भी फेनोमेना है तो उस फेनोमेना को एज इट इज़ बिना किसी मैनिपुलेशन के, विदाउट मैनिपुलेशन आप यहाँ पर डिस्क्राइब कर देते हो और यहाँ पर कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप नहीं फाइंड आउट कर सकते हैं, तो ये भी नहीं होगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा सी। बढ़ते अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न आ रहा है, तीसरा प्रश्न, in the communication process which of the following barriers arises due to differing interpretations of the same message by the sender and the receiver. देखिए एक मैसेज भेजा आपने और सेम मैसेज को जो है ना अलग अलग तरीके से यहाँ पर व्याख्या किया गया? यानी संचार प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा बाधा प्रेषक और प्राप्तकर्ता, सेंडर और रिसीवर द्वारा एक ही संदेश की विभिन्न व्याख्याओं के कारण उत्पन्न होती है? मतलब एक ही मैसेज को अलग अलग तरीके से इंटरप्रेट कर लिया गया, जैसा हमारे, हमारा ज्ञान है, जैसा हमारे पास पूर्वाग्रह है है ना, कोई बायसनेस अगर हमारे मन में बैठा उसके हिसाब से हमने कर लिया। तो बताइए इसको हम कौन सा बैरियर कहते हैं, कौन सा बाधा कहते हैं? पहला है फिजिकल बैरियर या भौतिक बाधा, दूसरा ऑप्शन है साइकोलॉजिकल बैरियर या मनोवैज्ञानिक बाधा, तीसरा ऑप्शन है सेमेंटिक बैरियर या शब्दार्थिक बाधा, और चौथा ऑप्शन है ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर या संगठनात्मक बाधा। बताइए इनमें से कौन सा सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर थ्री या प्रश्न नंबर तीन या क्वेश्चन नंबर थ्री लिख के नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देंगे आपको क्या लग रहा है इसका सही उत्तर क्या होगा। तो जैसे हम करते हैं एक एक ऑप्शन लेके चलेंगे। देखिए पहला ऑप्शन है फिजिकल बैरियर। फिजिकल बैरियर क्या होता है, आपको क्या समझ में आता है फिजिकल नाम सुन के? फिजिकल मतलब कोई भौतिक चीज़, कोई ऐसी चीज़ जिसको आप जो है ना अपने सामने उसको देख सको, सुन सको या उसको टच कर सको, वो फिजिकल होगा। तो एनवायरमेंटल फैक्टर्स हो सकते हैं फिजिकल बैरियर, है ना, डिस्टेंस, है ना, कितना डिस्टेंस है जिससे आप कम्युनिकेट कर रहे हैं, क्या वो एक किलोमीटर दूर खड़े हैं आपसे, तो वो डिस्टेंस हो गया। फिर इससे क्या होगा, मैसेज जो है ट्रांसमिट हो रहा है ना वो इंटरफेयर होगा, लेकिन इंटरप्रिटेशन से रिलेटेड नहीं है ये। इंटरप्रिटेशन मतलब क्या हो गया, व्याख्या हो गया, मतलब एक ही चीज़ को कैसे इंटरप्रेट किया जा रहा है, कैसे उसका मीनिंग निकाला जा रहा है। दूसरा है साइकोलॉजिकल बैरियर। साइकोलॉजिकल बैरियर क्या है? पर्सनल बायस, जैसे आपके दिमाग में कोई पूर्वाग्रह किसी के प्रति बैठा है, किसी ग्रुप, किसी समूह के प्रति, किसी इंसान के प्रति, तो उससे क्या होगा, साइकोलॉजिकली जो है ना आपका इमोशनल स्टेट या मेंटल हेल्थ जो है वो अफेक्ट कर सकता है कि कैसे आप जो है उस चीज़ का मीनिंग निकाल रहे हैं। तो वो जो साइकोलॉजिकल बैरियर है ये इससे रिलेटेड नहीं होगा, क्योंकि ये तो आपके जो है इंटरनल प्रोसेस के थ्रू यहाँ पर हो रहा है और मीनिंग मेकिंग जो सेम मैसेज है उससे रिलेटेड ये नहीं है, क्योंकि ये दोनों के बारे में कह रहा है, सेंडर और receiver. Semantic barrier, semantic barrier मतलब क्या होगा? सिमेंटिक बैरियर तब होता है जब हम मिसअंडरस्टैंड कर देते हैं चीज़ों को, जो है ना हम गलत फहमी हो जाता है किस चीज़ से, लैंग्वेज यानी कि भाषा हो सकता है अलग अलग हो, हो सकता है शब्दों का जो है ऐसा प्रयोग किया गया हो, जो शब्द है वो काफ़ी शब्द जाल वाले जो शब्द होते हैं ना, जो जार्गन होते हैं वो, या फिर कोई ऐसे सिंबल हो जो कि आप जानते ही नहीं हो, को, कोई कल्चरल डिफरेंस है इस वजह से, या फिर कोई फ्रेज है जिसका अलग अलग मीनिंग हो सकता है, तो सेंडर रिसीवर दोनों अलग अलग समझ सकते हैं। ये ज़्यादातर जो है ना अलग अलग बैकग्राउंड से आने वाले सेंडर और रिसीवर के लिए होता है, जिसमें अलग अलग भाषा, अलग अलग संदर्भ यूज होता है, और इससे जो प्रभावी संचार होता है ना वो कहीं ना कहीं बाधित हो जाता है। तो यही इसका सही उत्तर होगा, सिमेंटिक बैरियर, शब्दार्थिक बाधा इसका करेक्ट आंसर होगा। चौथा ऑप्शन है ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर। ये हायरार्की या स्ट्रक्चरल इशू की वजह से होता है। हायरार्की मैंने आपको बताया था ना, लेवल की वजह से हो सकता है कि यहाँ पर कोई भी एक ऑफिस है उसमें एक हायरार्की बनी हुई है और यहाँ यहाँ ये जूनियर हैं ऊपर में, नीचे सीनियर है, और सीनियर से जूनियर यहाँ पे कांटेक्ट ही नहीं कर पा रहे क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो ये कम्युनिकेशन का प्रोसेस है ना, ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर स्टिफ है, वहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, तो आसानी से आप नहीं कर सकते कॉन्टैक्ट, तो वो ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर हो जाएगा। और ये इंडिविजुअल इंटरप्रिटेशन से ही कोई रिलेशन इसका नहीं है, तो ये भी नहीं होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। आई होप कि इसका सही उत्तर जो है आपने नीचे Comment सेक्शन में दिया हो। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न आ रहा है, चौथा प्रश्न, वेस्टर्न लॉजिक का ये प्रश्न है। बताइए, in which of the following cases does logical reasoning known as affirming the consequent result in a logical fallacy. बताइए निम्नलिखित में से कौन सा तर्क परिणाम की पुष्टि के रूप में जाना जाता है जो एक तर्क दोष का कारण बनता है, है ना, परिणाम की पुष्टि। क्वेश्चन नंबर फोर लिख के जो भी आपको इसका करेक्ट आंसर लगे ऑप्शन सुनने के बाद नीचे Comment सेक्शन में लिख देंगे। पहला ऑप्शन है if it rains the ground will be wet, the ground is wet therefore it must have rained. यदि बारिश होती है तो जमीन गीली हो जाएगी, जमीन गीली है इसलिए बारिश हुई होगी। दूसरा ऑप्शन है all dogs are animals thus all animals are dogs, यानी सभी कुत्ते जानवर हैं अतः सभी जानवर कुत्ते हैं। तीसरा ऑप्शन है इधर it will rain और it will not rain, it is raining therefore it will not rain, यानी या तो बारिश होगी या नहीं होगी, बारिश हो रही है इसलिए बारिश नहीं होगी। और चौथा ऑप्शन है all mammals have a backbone, a dog has a backbone hence it is a mammal, यानी सभी स्तनधारी की रीढ़ की हड्डी होती है, कुत्ते की रीढ़ की हड्डी होती है इसलिए यह एक स्तनधारी है। बताइए इनमें से कौन सा वो केस है लॉजिकल रीजनिंग का जहां पर हम अफर्म कर रहे हैं कॉन्सिक्वेंट को, एक लॉजिकल फॉलिसी बन जा रही है ये, यानी कि यहाँ पर एक जो है ना तर्क दोष बन जा रहा है, हम परिणाम की पुष्टि कर, कर रहे हैं और उसके कारण। एक एक ऑप्शन आपको समझाऊंगा, है ना, आपको क्या लगता है आप नीचे Comment सेक्शन में लिख दीजिए, फिर मैं बताता हूँ। देखिए ये कह रहा है पहला ऑप्शन हमारे पास, if it rains the ground will be wet, the ground is wet therefore it must have rained. अब देखिए ये एग्जाम्पल जो है ना ये डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है, ये बता रहा है कि जो, जो भी अफर्मिंग द कॉन्सिक्वेंट का ये केस है ना, ये इसी के बारे में ये बता रहा है। क्या ये अज्यूम कर ले रहा है कि अगर जो ये ग्राउंड है, जो ये ज़मीन है, अगर गीली है तो ज़रूर बारिश हुई होगी, लेकिन ये बिल्कुल ही ओवरलुक कर रहा है दूसरे पॉसिबल रीजंस। वे ज़मीन गीला जरूरी नहीं है कि बारिश की वजह से ही होगा, हो सकता है किसी ने जो है बाल्टी भर पानी फेंक दिया और ज़मीन गीला हो गया, हो सकता है वहाँ पर किसी ने स्प्रिंकलर यूज़ कर दिया हो, सकता है कोई वाटर टैंकर आया हो और उसका पानी जो है वहाँ पर लीक होते हुए चला गया हो। तो बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिस वजह से ज़मीन गीली हो सकती है। तो ये फॉलिसी जो है ना ये अज्यूम कर लेती है कॉज को, और हो सकता है कोई कोरिलेशन हो ही ना, फिर भी ये रिजल्ट बता देती है कि देखिए बारिश होती है तो ग्राउंड गीली हो जाती है, ग्राउंड गीली है यानी बारिश हुई होगी। तो ये जो है आपका अफर्मिंग द कॉन्सिक्वेंट इसको हम कहते हैं, यही इसका करेक्ट आंसर होगा।
अगला ऑप्शन जो हमने है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, all dogs are animals, thus all animals are dogs. देखिए ये पॉलिसी कहते हैं हम इसको इलिसिट कन्वर्जन, याद रखिएगा नाम इलिसिट कन्वर्जन। अगर आपको चाहिए तो इसके बारे में आप पूछिएगा डाउट ग्रुप में, जो हमारा बना हुआ है डाउट ग्रुप टेलीग्राम पर, और मैं वहाँ पर आपको जो है अच्छे से क्लियर कर दूंगा। आप बस वहाँ पर एक बार मेंशन कर दीजिएगा, है ना। तो इलिसिट कन्वर्जन होता क्या है? इलिसिट कन्वर्जन जो है ये पॉलिसी होती है, और इस पॉलिसी में जैसे हम क्या करते हैं कि गलत तरीके से जो है ना हम कन्वर्ट कर देते हैं उसी स्टेटमेंट, जैसे ऑल डॉग्स आर एनिमल्स हमने कर दिया। अब ऑल डॉग्स आर एनिमल्स मतलब सभी जो कुत्ते हैं वो जानवर हैं, तो उसका जस्ट उल्टा हम कर देंगे कि सभी जानवर भी कुत्ते ही होंगे। तो ये तो इलिसिट कन्वर्जन हो गया, एक गलत तरीके से हमने इसको कन्वर्ट कर दिया, तो ये नहीं होगा। फिर इट विल रेन और it will not rain, it is raining therefore it will not rain, तो ये जो है ये एक कॉन्ट्रडिक्शन है, अपने ही बात को जो है ये गलत साबित कह रहा है। कह रहा है कि या तो ये बारिश होगी या तो बारिश नहीं होगी, बारिश हो रही है इसलिए बारिश नहीं होगी, इसका कोई मतलब है, है? तो कॉन्ट्रडिक्शन हो गया, ये भी सही नहीं होगा। और all mammals have a backbone और dog has a backbone hence it is a mammal, तो ये जो है ना ये तो ट्रू स्टेटमेंट है, इसमें तो कोई फॉलिसी है ही नहीं, है ना, ये तो सही है। ये कह रहा है कि भाई सभी जो स्तनधारी उनकी रीढ़ की हड्डी होती है, कुत्ता एक स्तनधारी है उसकी रीढ़ की हड्डी है, या कुत्ता एक कुत्ते के पास रीढ़ की हड्डी है इसलिए वो स्तनधारी है, तो ये तो बिल्कुल सही है। तो ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, अफर्मिंग द कंसिक्वेंट। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और बढ़ने से पहले देखिए पेपर टू में हमारे एडमिशन्स के कुछ आखिरी दिन चल रहे हैं और वन ट्रिपल नाइन प्राइस रखा गया है पेपर टू का। इसके साथ आपको पेपर वन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। और देखिए जो एडमिशन्स हैं वो जस्ट क्लोज ही होने वाले हैं, बहुत अच्छे तरीके से अब हमारे बैचेस चलने वाले हैं। नया सेटअप भी मैम ने कर लिया है जिसमें कि पूरा स्टूडियो जो है अब बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से चलेगा, जिसमें साउंड की भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, कैमरा भी बहुत अच्छा सेट किया गया है और बिल्कुल जो है प्रोफेशनल तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। Classes जो है बहुत ही वेल मेंटेन तरीके से चलेंगी। और जो नोट्स का दिक्कत आ रहा था तो नोट्स जो है मैं रेडी कर रहा हूँ इस बार, तो उसकी भी टेंशन आपको नहीं लेनी है। बिल्कुल ही डायनेमिक नोट्स मिलेंगे, नए नोट्स मिलेंगे आपको और आपकी तैयारी बहुत ज़्यादा बेहतर होने वाली है। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो देखिए paper two plus paper one, paper two education और पेपर वन जो है सबके लिए कॉमन होता है, ये आपको एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये देने होंगे। Nine zero one five nine five eight seven one three is the number. इस पर आप कॉल या मैसेज करके अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ऐप ले सकते हैं। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा पांचवा प्रश्न है, Which of the following types of sampling is likely to be the most useful when researchers need a sample that is representative of the population in terms of specific characteristics? बताइए निम्नलिखित में से कौन सा सैंपलिंग प्रकार तब सबसे उपयोगी होता है जब शोधकर्ताओं को विशेष विशेषताओं के संदर्भ में जनसंख्या का एक प्रतिनिधित्वकारी नमूना चाहिए। ऑप्शंस आपके सामने ये हैं। पहला ऑप्शन है सिंपल रैंडम सैंपलिंग यानी साधारण यादृच्छिक सैंपलिंग। दूसरा ऑप्शन है सिस्टमेटिक सैंपलिंग, व्यवस्थित सैंपलिंग। तीसरा ऑप्शन है स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग यानी स्तरीकृत सैंपलिंग। और चौथा ऑप्शन है स्नोबॉल सैंपलिंग। बताइए इनमें से कौन सा सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर पाँच या क्वेश्चन नंबर फाइव लिख के नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देंगे आपको क्या लग रहा है इसका सही उत्तर क्या होगा। एक एक ऑप्शन हम डिस्कस करते हैं बहुत जल्दी।
तो ये कह रहा है कि कौन से टाइप का सैम्पलिंग जो है ना ये सबसे ज़्यादा यूजफुल होगा जब रिसर्चर क्या करेंगे, उनको एक ऐसा सैंपल चाहिए जो कि पूरे पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहा हो अलग स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक के लिए, यानी कि विशेष विशेषताओं के संदर्भ में। तो देखिए सिंपल रैंडम सैम्पलिंग क्या होता है? सिंपल रैंडम सैम्पलिंग जो है ना ये हर मेंबर को इक्वल चांस देता है सिलेक्शन का, है ना, इक्वल चांस देता है सिलेक्शन का। तो किसी भी तरीके से बायसनेस नहीं होता है यहाँ पर, चांस तो इक्वल मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम है कि ज़रूरी नहीं है कि जितने सब ग्रुप्स हैं अलग अलग, जिनकी कैरेक्टरिस्टिक, जिनकी विशेषताएं अलग अलग हैं, उन सभी लोगों को ये रिप्रेजेंट कर ही देगा। हो सकता है कि एक ही जगह पे एक ही कैरेक्टरिस्टिक के पांच लोग खड़े हैं और आपने जो है, हो सकता है कि रैंडम रैंडम जो है अलग अलग लोगों को लिया और सभी के कैरेक्टरिस्टिक एक ही रह जाए, है ना। तो ये सिंपल रैंडम सैम्पलिंग में जो है ज़रूरी नहीं है, आपने इक्वल चांस दिया है। मैं यहाँ पर ये नहीं बोला जा रहा है कि आपने किसी भी तरीके का यहाँ पर कोई बायसनेस या पूर्वाग्रह आपके मन में बैठा हुआ है, किसी भी तरीके का हेरफेर आपने किया, लेकिन वहाँ पर हो सकता है कि वो हर एक स्पेसिफिक ग्रुप को रिप्रेजेंट ना कर पाए सैंपल, तो ये जो है नहीं होगा इसका सही उत्तर। सिस्टमेटिक सैम्पलिंग क्या होता है? सिस्टमेटिक सैम्पलिंग में आप मेंबर्स को सेलेक्ट करते हो रेगुलर इंटरवल्स पे, याद रखिएगा, बिल्कुल रेगुलर इंटरवल आप सेट कर देते हो कि हाँ ये ये इंटरवल होगा, इतने इतने किलोमीटर पे मैं लोगों से पूछूंगा या फिर इतने इतने घंटों में इतने इतने लोगों से पूछूंगा। तो यहाँ पर रेगुलर इंटरवल सेट करते हो आप, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये स्पेसिफिक पॉपुलेशन कैरेक्टरिस्टिक को ये रिप्रेजेंट करे ही करे, है ना, तो ये भी नहीं होगा। स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग, स्तरीकृत सैम्पलिंग जो है ये इसका सही उत्तर होगा। क्यों होगा मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए आप स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग में अलग अलग स्ट्रेटा डिवाइड कर देते हो। स्ट्रेटा मतलब क्या हो गया, ग्रुप या सब ग्रुप जिसे हम कहते हैं। अब ये सब ग्रुप जो है ना, इसमें आप अलग अलग जो विशेषताएं हैं लोगों के उसके हिसाब से इन ग्रुप्स को आप बांट देते हो और फिर उसमें आप क्या करते हो कि स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक के बेसिस पे आप एज, इनकम, उनके जो इनकम लेवल है उसके हिसाब से आप सैंपल लेते हो, तो सभी स्ट्रेटा को बराबर मौका मिल जाता है। ये मेथड आइडियल है अगर आप रिप्रेजेंटेटिव सैंपल लेना चाहते हो और ये इंश्योर करना चाहते हो कि हर सब ग्रुप को पूरा बराबर यहाँ पर मौका मिले, तो इसलिए सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग। और स्नोबॉल सैम्पलिंग क्या होता है, ये तब यूज़ किया जाता है जो पॉपुलेशन है ना, वो या तो हिडन पॉपुलेशन होता है या तो ऐसा पॉपुलेशन होता है जो छुपा हुआ होता है। जैसे कोई ट्राइबल है तो उस ट्राइब के ऊपर आप जो है यहाँ पर अगर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, हो सकता है वो ट्राइब को जो है उनके तक पहुँचना बहुत मुश्किल हो, है ना, ये हो सकता है। या फिर कोई सेलिब्रिटी होते हैं, उनके ऊपर अगर आप कोई रिसर्च कर रहे हो तो उन तक पहुँचना मुश्किल होता है। तो ये क्वालिटेटिव रिसर्च में यूज किया जाता है ये सैम्पलिंग जो है, और ये तभी किया जाता है जब वो चीज़ें जो है उनसे मिलना, उन तक पहुंचना बहुत मुश्किल होता है जिनके ऊपर आप रिसर्च कर रहे हैं। तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर नहीं होगा, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग। तो I hope कि इसका सही उत्तर आपने नीचे Comment सेक्शन में दिया हो और आपको अच्छे से समझ में आ गया हो कि या इसका सही उत्तर क्या होगा।
अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर छः, under which of the following circumstances the mode of data presentation known as tabular presentation most advantageous. बताइए निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में सारणीबद्ध प्रस्तुति के रूप में डेटा प्रस्तुति का मोड सबसे लाभप्रद होता है। पहला ऑप्शन आपके पास when the data involves sequential information, यानी जब डेटा में क्रमिक जानकारी शामिल होती है। इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा इसको। दूसरा ऑप्शन आपके पास when the comparison of quantities is required, यानी जब मात्राओं की तुलना की आवश्यकता होती है। तीसरा ऑप्शन आपके पास when the data is qualitative rather than quantitative, यानी जब डेटा गुणात्मक है ना कि मात्रात्मक। और चौथा ऑप्शन है when data need to be visualise graphically, यानी जब डेटा को ग्राफिक रूप से चित्रित करने की आवश्यकता होती है। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। ये कह रहा है कि टेबुलर प्रेजेंटेशन के लिए सबसे ज़्यादा एडवांटेजेस कौन सा होगा अगर जो डेटा है इसको टेबुलर प्रेजेंटेशन में किया जा रहा है तो, है ना। एक एक ऑप्शन डिस्कस करते हैं। पहले तो आप क्वेश्चन नंबर सिक्स लिख के नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए कि इसका सही उत्तर क्या होगा, है ना। देखिए जब हम पहला ऑप्शन को डिस्कस करते हैं, कह रहा है कि when data involve sequential information, जब सिक्वेंशियल इन्फॉर्मेशन डेटा में होता है तो सिक्वेंशियल डेटा जो है ये ज़्यादा बेटर सूट होता है टाइमलाइंस के लिए, फ्लो चार्ट्स के लिए, है ना। तो अगर आप टाइमलाइन बनाना चाहते हो, फ्लो चार्ट बनाना चाहते हो, तो उसमें ये सीक्वेंस वाले डेटा यूज़ आता है, तो ये इसका करेक्ट आंसर नहीं होगा, ये टेबुलर प्रेजेंटेशन के लिए पूछ रहा है। अगर आप जो भी चीज़ें हैं उसको कंपैरिजन करना चाहते हो तो टेबुलर प्रेजेंटेशन सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है कम क्वांटिटीज़ को कंपेयर करने के लिए, क्योंकि सामने सामने आपको दिख जाता है टेबल में क्लियरली, डेटा ऑर्गेनाइज आप उस हिसाब से करते हो। जो रीडर्स होते हैं वो जो है आप अलाउ कर सकते हो कि वैल्यू को कैसे वो ऑब्जर्व करें, अलग-अलग कैटेगरीज में कंपैरिजन कर सकते हो। जो टेबल्स होते हैं ना वो हाईली इफेक्टिव होते हैं स्ट्रक्चर्ड और क्वांटिटेटिव डेटा देने के लिए। तो ये जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कंपैरिजन जब रिक्वायर होगा तब, है ना, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन है where the data is qualitative rather than quantitative. तो देखिए क्वालिटेटिव होगा अगर, तो क्वालिटेटिव डेटा जो है टिपिकली प्रेजेंट किया जाता है नैरेटिव या थीमेटिक एनालिसिस के बेसिस पर, टेबल्स में नहीं कर सकते हो, तो ये नहीं होगा। और जब डेटा को विजुअलाइज करना होगा ग्राफिकली, उसको जो है चित्रित करना होगा ग्राफिक रूप से, तो यहाँ पर ग्राफ, चार्ट ये सब यूज़ होगा। पाई चार्ट होता है, होता है ना, ये ग्राफ्स होते हैं वो यूज़ होते हैं डेटा विजुअलाइजेशन के लिए, टेबल नहीं होता है, तो ये भी नहीं होगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा बी ऑप्शन। और आई होप कि इसका सही उत्तर आपने दिया हो नीचे कमेंट सेक्शन में। डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस हैं और हमारा एफर्ट अगर आपको अच्छा लग रहा है तो काइंडली वीडियो को लाइक करते हुए और नीचे कमेंट भी कर दीजिए। देखिए लाइक करना बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा, नए नए और सेशंस आते रहेंगे। अब बताइए सातवां प्रश्न है, which of the following bodies primarily ensures the maintenance of quality in higher education institutions in India. बताइए निम्नलिखित में से कौन सा निकाय भारत में उच्च शिक्षा संस्थानों में गुणवत्ता बनाए रखने को प्राथमिक रूप से सुनिश्चित करता है। ऑप्शंस आपके सामने, पहला है यूजीसी, दूसरा है एनएएसी, तीसरा ऑप्शन है एनसीटी और चौथा ऑप्शन है एआईसीटी। क्या लग रहा है आपको इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर सेवन लिख के नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए।
देखिए इसमें क्या रहा है, क्वालिटी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में इंश्योर करना, मेंटेन करना, इसके लिए कौन सा निकाय जिम्मेदार है? तो पहला ऑप्शन आपके पास यूजीसी है। यूजीसी क्या करता है, ये ओवरऑल फ्रेमवर्क के ऊपर ध्यान देता है, फंडिंग के ऊपर ध्यान देता है ना, और रेगुलेशन के ऊपर ध्यान देता है, लेकिन क्वालिटी असेसमेंट वगैरह ये कंडक्ट नहीं करता है, तो ये नहीं होगा। यूजीसी मतलब यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन। फिर NAAC, national assessment and accreditation council इसका नाम है, और ये जो है फोकस करता है क्वालिटी मेंटेनेंस के ऊपर। इसका फोकस होता है असेसिंग और एक्रेडिटेटिंग हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस, और इसका एम होता है कि वो मेंटेन करे और इन्हेंस करे क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को अलग अलग क्राइटेरिया में, जैसे टीचिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर, रिसर्च, इसमें कैसा काम हो रहा है, है ना, इसके ऊपर जो है इसका फोकस होता है। तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा B option, NAAC, national assessment and accreditation council. अगला ऑप्शन है एनसीटी। देखिए टीचर रेगुलेटर एजुकेशन को रेगुलेट करने के लिए national council for teacher education जो है बना हुआ है, लेकिन ये सभी हायर एजुकेशन क्वालिटी स्टैंडर्ड को नहीं रेगुलेट करता है, ये भी नहीं होगा। और AICTE जो है ना, ये all India council for technical education focus करता है टेक्निकल और प्रोफेशनल एजुकेशन पे, लेकिन क्वालिटी जो है ना हायर एजुकेशन में अलग और, और भी तो बहुत सारे आते हैं ना यहाँ पर, हायर एजुकेशन में बहुत ही ब्रॉड, बहुत ही व्यापक जो है यहाँ पर कवरेज होता है, तो ये भी नहीं होगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। आई होप कि ये आसान प्रश्न का आपने सही उत्तर दिया हो। नीचे कमेंट सेक्शन में बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा आठवां प्रश्न आ रहा है, the mode of reasoning that begins with a hypothesis and proceed to test its validity with observations और एक्सपेरिमेंट्स इज नोन एज। देखिए बताइएगा कि आज के ये क्वेश्चंस जो है आपको कैसे लगे, इसका टफनेस कैसा लगा और यूनिकनेस कैसा लगा। यूनिक क्वेश्चंस लेके आया हूँ आपके लिए ताकि जो अलग टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएँ तो आप उसका सही उत्तर दे पाओ एग्जामिनेशन में भी, है ना। ऑप्शन आपके सामने हैं, पहला आगमनात्मक तर्क, इंडक्टिव रीजनिंग, दूसरा ऑप्शन है निगमनात्मक तर्क, डिडक्टिव रीजनिंग, तीसरा ऑप्शन है अपहरणात्मक तर्क, एबडक्टिव रीजनिंग। अब इसका जो है ये हिंदी को मैं कह नहीं सकता हूँ कि ये सही है कि गलत, ये थोड़ा अजीब लग रहा है, एबडक्टिव रीजनिंग। और चौथा ऑप्शन है एनालॉजिकल रीजनिंग, सादृश्यात्मक तर्क। हाँ बताइए इनमें से कौन सा सही मोड ऑफ रीजनिंग होगा जो कि शुरू होता है एक हाइपोथेसिस क्रिएट करने से और आगे बढ़ता है, इसकी वैलिडिटी चेक करता है और ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट के जरिए। तो देखिए पहला इंडक्टिव रीजनिंग है। इंडक्टिव रीजनिंग जो है ना ये जनरलाइज करता है स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशन से, तो ये हम कह सकते हैं स्पेसिफिक टू जनरल जाता है। इंडक्टिव रीजनिंग अगर हम देखें तो इंडक्टिव रीजनिंग में हम इंड्यूस करते हैं चीज़ों को, मतलब जोड़ते हैं धीरे धीरे स्पेसिफिक केसेस से जनरल की तरफ हम जाते हैं, है ना, कि कोई स्पेसिफिक इंस्टेंस है, एक एक केस उठाएंगे और उसको हम जनरलाइज कर देंगे, उसको उसका सामान्यीकरण कर देंगे, ये इंडक्टिव रीजनिंग होता है। तो जन ये जो है ना moving from specific to general हम कह सकते हैं। वही डिडक्टिव रीजनिंग होता है ना, तो इसमें आप जनरल टू स्पेसिफिक जाते हैं, मतलब जनरल चीज़ें आपको पता है और वहाँ से आप स्पेसिफिक इंस्टेंस तक पहुँचेंगे, है ना। तो जैसे डिडक्टिव रीजनिंग स्टार्ट होता है एक जनरल प्रीमाइस या हाइपोथेसिस से, फिर उसकी वैलिडिटी टेस्ट होती है ऑब्जर्वेशन या एक्सपेरिमेंट के जरिए। अगर प्रीमाइस सही है तो कंक्लूजन जो है वो लॉजिकली फॉलो करेगा उसको। और ये रीजनिंग जो है ना, ये मेथड है, ये हाइपोथेसिस टेस्टिंग के लिए बहुत ज़्यादा रिलायबल होता है, बहुत ज़्यादा विश्वसनीय होता है हाइपोथेसिस टेस्टिंग के लिए। तो ये डिडक्टिव रीजनिंग, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा निगमनात्मक तर्क।
आगे बढ़ते हैं। एबडक्टिव रीजनिंग जो है ना, ये जो है हाइपोथेसिस जो है इनकम्प्लीट डेटा के ऊपर अगर आप बना दोगे उसको कहते हैं, और एनालॉजिकल रीजनिंग जो है ना, इसमें आप पैरेलल्स ड्रॉ करते हो, एक ही तरीके के केसेस होंगे, उसमें क्या-क्या जो है सिमिलैरिटीज़ हैं उसके वो एक पैरेलल ड्रॉ करोगे, तो ये इसका सही उत्तर नहीं होगा, बी ऑप्शन का सही उत्तर हो जाएगा। आई होप कि नीचे कमेंट सेक्शन में इसका सही उत्तर आपने दे दिया हो। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न नौवां प्रश्न है, in ICT which type of network is used when data is transmitted across several cities और कंट्रीज। यानी आईसीटी में किस प्रकार का नेटवर्क तब उपयोग किया जाता है जब डेटा कई शहरों या देशों में प्रसारित किया जाता है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। पहला ऑप्शन है एल ए एन लैन, दूसरा ऑप्शन है एम ए एन मैन, तीसरा ऑप्शन है डब्ल्यू ए एन वैन और चौथा ऑप्शन है पी ए एन पैन। तो देखिए जो लैन है, लोकल एरिया नेटवर्क इसको हम कहते हैं। सबसे पहले तो क्वेश्चन समझ लीजिए, क्वेश्चन नंबर नाइन लिख के नीचे Comment सेक्शन में आपको क्या लग रहा है इसका सही उत्तर क्या होगा लिख दीजिए। पूछ रहा है कि कौन से टाइप का नेटवर्क का यूज़ किया जाता है अगर डेटा को ट्रांसमिट किया जा रहा है अलग-अलग सिटीज़ या कंट्रीज़ में, अलग-अलग देश में या अलग-अलग शहरों में। तो देखिए लोकल एरिया नेटवर्क क्या होता है, ये छोटे एरियाज़ तक लिमिटेड होता है, स्मॉल एरियाज़ होते हैं, लोकलाइज्ड एरिया होते हैं। किसी बिल्डिंग, मान लीजिए एक बिल्डिंग तक सीमित है, किसी कंपनी तक सीमित है, तो ये लैन हो जाएगा लोकल एरिया नेटवर्क। ये अलग-अलग सिटीज़ या कंट्री तक नहीं जा सकता, ये नहीं होगा। मैन क्या होता है, इसका फुल फॉर्म होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। तो ये एक सिटी के अंदर या कोई बड़ा कैंपस है अगर कॉलेज का, उसके अंदर जो है ये रहता है ये नेटवर्क, और ये कंट्रीज़ या सिटीज़ के जो है बीच में नहीं हो सकता, ये भी नहीं होगा। वैन, वाइड एरिया नेटवर्क जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। वाइड एरिया नेटवर्क में हम क्या कर सकते हैं, ये कंप्यूटर्स या डिवाइसेस जो है ना लार्ज जियोग्राफिक एरियाज जो होते हैं, जो भूभागीय क्षेत्र होता है, जो बड़े क्षेत्र, दूर दूर के भी क्षेत्र हैं, सिटीज़ हो सकते हैं, कंट्रीज देश भी हो सकते हैं, तो इन तक जो है ये कनेक्शन नेटवर्क बना होता है। ये एक्सटेंसिव डेटा ट्रांसमिशन नेटवर्क होता है, ये दूर तक डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए यूज़ होता है। तो डेटा ट्रांसमिशन अगर लॉन्ग डिस्टेंसेस तक आप करना चाहो तो उसके लिए आप वैन का इस्तेमाल करते हो, यही इसका सही उत्तर होगा। पैन क्या होता है, पर्सनल एरिया नेटवर्क। ये क्लोज रेंज पर्सनल डिवाइसेस जैसे ब्लूटूथ हो गया ना, तो ब्लूटूथ आपका पर्सनल एरिया नेटवर्क का एक एग्जाम्पल हो गया, जो कि कुछ मीटर तक ही होता है, फ्यू मीटर्स, है ना। इसका वॉकी टॉकी जो होता है वो भी एग्जाम्पल हो सकता है। तो ये जो आपका आ, सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा C W A N, wide area network इसका फुल फॉर्म होता है, है ना, wide area network. I hope कि इसका सही उत्तर आपने नीचे Comment सेक्शन में दे दिया हो। और देखिए आगे बढ़ने से पहले फिर से आपको एक बार याद दिला दूं, बीच बीच में जो है ये ज़रूरी है अभी बताना, क्योंकि देखिए हम भी जो है यहाँ पर अगर ये सिस्टम चला रहे हैं तो उसको चलाने के लिए अफोर्डेबिलिटी वाला पार्ट जो है इंपॉर्टेंट, इसलिए बताना पड़ता है, वरना मुझे भी अच्छा नहीं लगता ये बार बार बोलना। देखिए पेपर वन के लिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं और मुझसे पढ़ने में आपको अच्छा लगता है, अगर आपको लग रहा है कि मैं आपके पेपर वन में आपका हेल्प कर सकता हूँ, सिस्टमेटिक तरीके से आप पढ़ना चाहते हैं सारे यूनिट्स और अपने आप को मजबूत करना चाहते हैं, तो आप एडमिशन ले सकते हैं इस बैच में। एट नाइन्टी नाइन का ये बैच है। पेपर वन जो है आपको बहुत अच्छे तरीके से मैं कवर कराऊंगा और आपको बिल्कुल डायनेमिक नोट्स दूंगा और पर्सनल गाइडेंस के लिए मैं अवेलेबल रहता हूं हमेशा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं nine zero one five nine five eight seven one three और कॉल या मैसेज करके आप एडमिशन ले सकते हैं।
अब हमारा अगला प्रश्न है, दसवां प्रश्न, according to the national education policy 2020 which of the following is the core aim of higher education reform in India. बताइए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार भारत में उच्च शिक्षा सुधार का मुख्य उद्देश्य क्या है? पहला ऑप्शन आपके पास to focus on arts and humanities only, यानी केवल कला और मानविकी पर ध्यान केंद्रित करना। दूसरा ऑप्शन है to separate under graduate and graduate courses, यानी स्नातक और स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों को अलग करना। तीसरा ऑप्शन है to promote interdisciplinary studies and research, यानी अंतः विषय अध्ययन और शोध को बढ़ावा देना। और चौथा ऑप्शन है to limit the use of technology in education, यानी शिक्षा में प्रौद्योगिकी के उपयोग को सीमित करना। बताइए इसका सही ऑप्शन कौन सा सही होगा, आपको क्या लग रहा है? क्वेश्चन नंबर टेन लिख के नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए। और देखिए ये आखिरी प्रश्न है, तो एक बार और आपसे मैं अपील करूंगा, काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिए, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि ये सेशंस आपके लिए कैसे रह रहे हैं, हेल्पफुल रह रहे हैं कि नहीं। और कुछ लर्नर्स का रिक्वेस्ट आ रहा था कि सर पेपर टू एजुकेशन के लिए भी ऐसे ही सिमिलर सेशंस लाइए। देखिए मेरा भी मन करता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा सेशंस लाऊं, सबका हेल्प कर सकूं, लेकिन थोड़ा टाइम कंस्ट्रेंट का दिक्कत हो जाता है। फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि मैं समय निकाल कर वो सेशंस भी लेके आऊँ आपके लिए। एक एक ऑप्शन डिस्कस करते हैं ना। क्या रहा है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 2020 आया है, इसके अनुसार जो हायर एजुकेशन रिफॉर्म भारत में हो रहा है, जो उच्च शिक्षा में सुधार है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या रखा गया है? पहला ऑप्शन क्या रहा है कि आर्ट्स और ह्यूमैनिटीज़ पे ही सिर्फ फोकस होगा। बिल्कुल गलत। जहाँ पे ओनली आ गया और कुछ आप पॉजिटिव ढूंढने की कोशिश कर रहे हो नहीं मिलेगा। अगर सिर्फ आर्ट और ह्यूमैनिटीज़ पे फोकस करोगे तो इंजीनियरिंग कहाँ गया, टेक्नोलॉजी कहाँ गया, मेडिकल कहाँ गया, लीगल कहाँ गया, ये भी तो सभी अलग अलग एस्पेक्ट्स है ना। तो एनईपी जो है एक ब्रॉड, एक समावेशन वाला अप्रोच अपना रहा है, एक ये स्पेसिफिक फील्ड्स पे नहीं बल्कि ब्रॉडर फील्ड्स पे फोकस कर रहा है, तो ये इसका सही उत्तर नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन है to separate under graduate and graduate courses. देखिए अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट कोर्सेज तो वैसे ही सेपरेट है ना, तो इनको सेपरेट नहीं करना बल्कि इंटीग्रेट करने के बारे में ये है। अब एनईपी जो 2020 है इसमें हम यही फोकस कर रहे हैं कि जो अंडर ग्रेजुएट में पढ़ाया जा रहा है, जो स्नातक स्तर पर पढ़ाया जा रहा है, जो स्नातकोत्तर स्तर पर पढ़ाया जा रहा है, इन दोनों के बीच में कैसे हम इंटीग्रेशन ला सकें, एकीकरण कैसे करें हम। फ्लेक्सिबल डिग्री ऑप्शन के बारे में यहाँ पर बात हो रहा है कि डिग्री जो हो वो फ्लेक्सिबिलिटी हो, उसमें हम ज़्यादातर कोशिश करें कि एक साल की अवधि कम करें और साथ में मिल के जो है इंटीग्रेटेड लर्निंग कराएं, तो ये भी इसका सही उत्तर नहीं होगा। तीसरा ऑप्शन है to promote interdisciplinary studies and research, और यही इसका सही उत्तर हो जाएगा, अंतः विषय अध्ययन और शोध को बढ़ावा देना। देखिए जहाँ पर हम इंटरडिसिप्लिनरी स्टडीज़ के बारे में बात करते हैं ना, तो वहाँ पर हमारे पास जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है ये जोर डालती है कि हम अंतः विषय अध्ययन के ऊपर देखें, इंटीग्रेट करें, मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच अप्रोच अपनाएं और साथ ही साथ बहुभाषिता यानी मल्टीलिंग्विज्म के बारे में भी बात होता है। यहाँ पर हम बात करते हैं कि कैसे हम साइंस को, आर्ट को, ह्यूमैनिटीज़ को और इसके साथ साथ जो भी अलग अलग फील्ड्स हैं उनको जोड़ें और जो क्रिएटिविटी है उसको और इनोवेशन है, नवाचार है उसको, रचनात्मकता और नवाचार, इन दोनों को बढ़ावा दे सके। ये अप्रोच, इसका पूरा एम क्या है कि भाई हम वेल राउंडेड एक एडाप्टेबल और हॉलिस्टिक इंडिविजुअल को रेडी करें, एक सर्वांगीण पर्सनालिटी रेडी करें जो कि दुनिया में अगर कुछ भी चल रहा है तो उसके लिए वो इंटरेस्टेड हो या फिर उसके पास वो नॉलेज हो, और ये ना हो कि सिर्फ स्पेसिफिक एक फील्ड में ही उसका नॉलेज है और उसमें ही वो लिमिटेड हो गया। तो ऐसे इंडिविजुअल को रेडी करना हमारा लक्ष्य है। तो सी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। आप अगर लिमिट करेंगे टेक्नोलॉजी एजुकेशन में तो ये तो एक बहुत ही नेगेटिव चीज़ हो गई, खासतौर से आज मॉडर्न एजुकेशन में, है ना। तो लिमिट नहीं करना है टेक्नोलॉजी एजुकेशन में, बल्कि और प्रमोट करना है तकनीक को या प्रौद्योगिकी को और बढ़ावा देना है, ताकि जो अधिगम है वो और ज़्यादा बेहतर बन सके और सुगम बन सके, एक्सेसिबल हो सके, एक्सेसिबिलिटी बढ़ जाए। देखिए टेक्नोलॉजी अगर आज है तभी तो आप मुझसे ये लेक्चर पढ़ पा रहे हो, वरना ऑफलाइन में कहाँ उतने दूर दूर से लोग, कोई मुझसे छत्तीसगढ़ से पढ़ता है तो कोई मध्य प्रदेश से पढ़ता है, कोई पढ़ता है उड़ीसा से, कोई बंगाल से, कोई राजस्थान से, कोई महाराष्ट्र से, कोई उत्तर प्रदेश से, कोई बिहार से, बहुत लोग अलग-अलग स्टेट से पढ़ते हैं। कैसे पढ़ पाते हैं? ये ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज जो हैं इसको ख़त्म करने का काम टेक्नोलॉजी ने ही किया है, और ये तभी पॉसिबल है जब टेक्नोलॉजी का हम बेहतर उपयोग करें। तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन। और I hope कि सी ऑप्शन आपने नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दिया हो। तो चलिए आज के इस क्लास में इतना ही, और यहाँ पर ये सारे जो सही इसके आंसर्स हैं वो उपलब्ध करा दिया है मैंने। और पीडीएफ जो है आपको रोज़ रात 10 बजे हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, GyansThali के टेलीग्राम चैनल पर। तो आप जो है पीडीएफ वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। डेली Classes के पीडीएफ रात में 10 बजे मिलता है। तो इस वीडियो में यहीं तक। आ, मैं आशा करता हूँ कि मैं आपके जो लाइफ है उसमें कुछ पॉजिटिविटी ऐड कर पाया हूँ। अगर ऐसा है तो काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिए, और साथ ही साथ जो भी आपके ग्रुप्स हैं, स्टडी ग्रुप्स हैं, उनसे शेयर किया करिए, लोगों को बताया करिए Comment सेक्शन के जरिए कि आपको जो है कैसा लग रहा है हमसे पढ़ के। इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है और हमें लगता है कि जो हम कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो में यहीं तक, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। टिल then आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। नमस्कार।